dhanu लग्न के लिए कन्या राशि में दसवें भाव में शुक्र और Ketu की युति का क्या प्रभाव पड़ता है? जब dhanu लग्न के लिए कन्या राशि में दसवें भाव में शुक्र और Ketu की युति होती है, तो यह ऊर्जाओं का एक अनूठा मिश्रण बनाता है जो व्यक्ति के करियर और सार्वजनिक जीवन को गहराई से प्रभावित करता है। सुंदरता, विलासिता और रिश्तों का ग्रह शुक्र जब चंद्रमा के दक्षिण नोड Ketu के साथ जुड़ता है, जो अलगाव और आध्यात्मिकता के लिए जाना जाता है, तो एक जटिल प्रभाव लाता है। कन्या राशि में, जो बुध द्वारा शासित है और अपने विश्लेषणात्मक और व्यवहारिक स्वभाव के लिए जानी जाती है, शुक्र प्रतिबंधित महसूस कर सकता है। ये युति अपरंपरागत करियर पथ की ओर ले जा सकती है, जहां जातक चिकित्सा, आध्यात्मिकता या रचनात्मक क्षेत्रों से जुड़े व्यवसायों की ओर आकर्षित हो सकता। पेशेवर क्षेत्र में असंतोष की भावना हो सकती है, जिसमें गहन अर्थ या पूर्ति की निरंतर खोज हो सकती है। व्यक्ति अधिकार प्राप्त व्यक्तियों के साथ संघर्ष कर सकता है या अपने करियर में अचानक बदलावों का सामना कर सकता है। कार्यस्थल पर रिश्ते भी कर्म संबंधी हो सकते हैं, जिसमें पिछले जीवन के संबंध इस जीवन में चल रहे हैं। अंततः ये संयोजन जातक को भौतिक सफलता और आध्यात्मिक विकास के बीच संतुलन खोजने के लिए प्रेरित करता है। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।